हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग सब? तो आज हम probability में आगे टॉपिक अपना कंटिन्यू करेंगे और आज का हमारा टॉपिक है इंडिपेंडेंट इवेंट्स। और इंडिपेंडेंट इवेंट, जैसे कि इसका मैंने एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन प्रीवियस क्लास में भी आपको दिया था। और इंडिपेंडेंट इवेंट में जैसे कि आपको बताया था ए इंटरसेक्शन बी, ठीक है, ये कुछ रूल्स हैं जो हमें याद रखने हैं या फॉर्मुलेज आप कह सकते हैं। A intersection B in case of independent events is always probability of A multiplied by probability of B, ठीक है। अब इंडिपेंडेंट इवेंट क्या होता है? दो ऐसे इवेंट जिसमें एक इवेंट के होने या ना होने से दूसरे इवेंट को कोई फर्क नहीं पड़ता है। Let us से, हाँ, मैं एक कॉइन एंड एक डाइस, दो कॉइन भी ले सकते हैं, मैंने जस्ट कॉइन और डाइस ले लिया। लेट्स से मैंने एक कॉइन को टॉस किया और एक डाइस को रोल किया। अब कॉइन में हेड आता है, इसका कोई लेना देना नहीं है डाइस में मुझे क्या मिलने वाला है, इवन नंबर मिलने वाला है और नंबर मिलने वाला है, ठीक है ना। वहीं पे मान लीजिए अगर मैं दो कॉइन्स लेता, लेट्स से एक कॉइन लिया और एक दूसरा कॉइन लिया, फर्स्ट कॉइन में मुझे हेड मिला, जरूरी नहीं है मुझे दूसरे कॉइन में हेड मिला, उसमें टेल भी मिल सकता है ना। ये क्या हो गया, इंडिपेंडेंट इवेंट। माना यहाँ पे मुझे क्या मिल रहा है, हेड मिल रहा है कि टेल मिल रहा है, ये इन एनी केस इस डाइस को या इस कॉइन को इफेक्ट नहीं कर रहा है, यार इंडिपेंडेंट, ठीक है। ऐसे इवेंट्स को हम इंडिपेंडेंट बोलते हैं और इंडिपेंडेंट इवेंट के लिए हमेशा A intersection B is always probability of A multiplied by probability of B। अब वहीं पे मान लीजिए अगर मेरे पास n नंबर ऑफ इवेंट्स होते हैं, let's say A1 intersection A2 intersection A3 up till AN, n number of independent events है which are mutually independent, ठीक है, ये आपस में इंडिपेंडेंट हैं, तो उस सिचुएशन में probability of A1 intersection A2 intersection A3 and so on will be probability of A1 multiplied by probability of A2 multiplied by up till probability of AN, ठीक है, ये हो गया। फिर इसके बाद हमें एक बेसिक सी चीज याद रखनी है एंड that is कि अगर A और B इंडिपेंडेंट है, if A and B are independent, अगर A और B इंडिपेंडेंट है then A and B not, A not and B, A not and B not, ये भी इंडिपेंडेंट होगा, ये भी इंडिपेंडेंट होगा, ये भी इंडिपेंडेंट होगा, ठीक है। तो ये हमें ध्यान रखना है। If A and B are independent then A and B not are also independent, है ना, A not and B are independent, A not and B not are also independent, ठीक है। ये कुछ बेसिक रूल्स हो गए। फिर आपको यूनियन इसमें बता दें, हालांकि इस यूनियन का फॉर्मूला मैंने प्रीवियस क्लास में बताया है, एक बार फिर फटाफट हम रिविजन कर लेते हैं। और यूनियन का रूल कहता है probability of A union B, ठीक है, is equal to 1 minus probability of A multiplied by probability of B, ठीक है। ये रूल है, ये फॉर्मूला है जो आपको याद रखना है कि probability of A union B is 1 minus probability of A multiplied by probability of B। अच्छा, इसके प्रूफ पे हम नहीं जा रहे हैं फिलहाल। आ, दूसरी चीज बता दूं, probability of A union B मतलब एटलीस्ट इसको हम at least one of A and B, ठीक है, at least one of A and B. तो यूनियन जब, जब भी हमें पूछा जाए at least one, at least one ऐसे क्वेश्चन में अगर ये फ्रेज यूज होता है तो आप समझ जाइए कि आपको निकालना क्या है, यूनियन निकालना है, ठीक है ना। ये बेसिक कॉन्सेप्ट हमने समझा। अब हम आते हैं इसके क्वेश्चंस पे। तो अब हम देखेंगे क्वेश्चंस किस टाइप के आएंगे इस इंडिपेंडेंट, अ, इवेंट के टॉपिक पे बेस्ड, और इसमें जहां जहां पे कोई अगर डिफरेंट फॉर्मूला अगर यूज होना होगा मैं वो भी आपको बताऊंगा। तो सबसे पहला क्वेश्चन लेते हैं। अ, मैं पूरा क्वेश्चन नहीं लिख रहा हूं, मैं आपको क्वेश्चन समझा रहा हूं कि एक कॉइन है, उसको हमने 3 टाइम्स टॉस किया है, ठीक है, a coin is tossed 3 times और, uh, let's say event E है फर्स्ट हेड, ठीक है, फर्स्ट टॉस में आपको क्या मिलता है, हेड मिलता है। एंड लेट्स से एक इवेंट एफ है, that is the last is tail. First toss में ई इवेंट है, फर्स्ट टॉस में मुझे हेड मिला, और एफ इवेंट है, मुझे लास्ट टॉस में जो है टेल मिला। अब आपको प्रूव करना है कि event E and event F are independent, ठीक है। अब देखिए हम लॉजिकली अगर सोचें तो भाई कॉमन सेंस की बात है कि हाँ फर्स्ट टॉस में मुझे हेड मिला, उसका कोई लेना देना नहीं है कि लास्ट टॉस में उसको टेल मिलेगा या नहीं। अब मुझे ये प्रूव करना है, तो ये प्रूविंग वाले क्वेश्चंस भी आते हैं कि the, the events are independent और डिपेंडेंट। तो इंडिपेंडेंट है कि नहीं वो प्रूव करने के लिए हम सिंपल सी चीज ध्यान रखेंगे, A intersection B is equal to probability of A multiplied by probability of B. अगर ये कंडीशन ट्रू हो जाती है the events are independent, otherwise they are not independent. तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, सबसे पहले probability ऑफ ई और probability ऑफ एफ निकालेंगे। उसके लिए देखिए 3 टाइम जो है कॉइन को टॉस किया है, तो इसका मैं सैंपल स्पेस बना लेता हूँ। सैंपल स्पेस आपको बनाना मैंने सिखाया हुआ है। हाँ, अब देखिए 3 बार हमने टॉस किया, तो 3 बार हमने टॉस किया, एक टॉस में मुझे 2 आउटकम्स मिल सकते हैं, हेड या टेल। दूसरे टॉस में भी मुझे 2 आउटकम मिल सकते हैं, तीसरे टॉस में भी मुझे 2 आउटकम मिल सकते हैं। That means 2 into 2 into 2, यानी कि 8 आउटकम्स मुझे मिल सकते हैं। और वो 2 आउटकम मेरे पास हेड या टेल ही हो सकते हैं। मैं क्या करूंगा, इस 8 को हाफ करूंगा, 4 आ जाएगा। मैं 4 बार हेड लिखता हूं, 4 बार टेल लिखता हूं, फिर चार को हाफ करूंगा तो दो आ जाएगा, दो बार हेड लिखता हूं, दो बार टेल लिखता हूं, दो बार हेड लिखता हूं, दो बार टेल लिखता हूं। फिर उस दो को भी हाफ करूंगा तो वन आ जाएगा, तो मैं हेड लिखूंगा, टेल लिखूंगा, हेड लिखूंगा, टेल लिखूंगा, हेड टेल हेड टेल। ये हमारा सैंपल स्पेस बन गया, ठीक है। अब यहाँ पे मुझे इवेंट ई और इवेंट एफ है ना, इसकी प्रोबेबिलिटीज निकालनी है। तो सबसे पहले इवेंट एफ क्या है, फर्स्ट टॉस में मुझे हेड मिला, तो head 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 and head है ना, तो probability ऑफ ई यहाँ पे हो जाएगा फोर। देखिए टोटल चार केसेस है जहां पे मुझे हेड मिल रहा है out of eight cases, and that is one by two, है ना, फोर वन फोर, फोर टू एट। इसी तरह से probability ऑफ एफ यानी the last toss is what, tail. Last toss जो है मुझे क्या मिले, टेल मिले, तो लास्ट टॉस मुझे टेल मिले, काउंट करते हैं वन टू थ्री एंड है ना, वन टू थ्री एंड फोर। ये टेल हो गया, ये टेल हो गया, ये टेल हो गया, ये टेल हो गया, तो चार टेल्स है मेरे पास। तो probability that the last toss is a tail ये हो जाएगा four out of eight cases which is again one by two, right. ये हो गया। अब मुझे ये मुझे probability ऑफ ई और probability ऑफ एफ मिल गया। अब मुझे करना क्या है, यहाँ पे मैं ए और बी की जगह अगर ई एंड एफ लगा लेता हूं तो ये हो जाएगा probability of E and intersection probability of F should be equal to probability of E into probability of F। तो probability ऑफ ई निकाल चुका हूं, probability ऑफ एफ निकाल चुका हूं, मुझे probability of E intersection F निकालना है। तो यहाँ पे हम देखते हैं probability of E intersection F क्या होना चाहिए। तो E intersection F मतलब first is head and last is tail, the first is head and last is tail. अब यहाँ पे हम देखेंगे कि पहला हेड होना चाहिए, आखिरी टेल होना चाहिए, ठीक है, पहला हेड होना चाहिए, आखिरी टेल होना चाहिए। और कोई तो पहला हेड, ये चार थे, इस चार में से दो केसेस है जहां पे पहला हेड है और आखिरी टेल है, और कहीं भी मुझे वो नहीं मिल रहा है। तो दो ही ऐसे केस हैं जहां पे first is head and last is tail, first is head and last is tail, two cases and total cases are eight. तो टू अपॉन एट यानी कि टू वन ज़ा टू, टू फोर ज़ा eight, one by four. E intersection F मुझे वन बाय फोर मिला, लेकिन अगर मैं probability of E into probability of F करता हूं तो ये मुझे one by two multiply one by two यानी कि वन अपॉन टू टू ज़ा फोर, तो ये मुझे वन बाय फोर मिल रहा है और इंटरसेक्शन एफ भी मुझे वन बाय फोर मिल रहा है। That means ये कंडीशन मेरी ट्रू हो रही है। ई इंटरसेक्शन एफ मुझे वन बाय फोर मिला और ई इंटू एफ भी मुझे वन बाय फोर मिल रहा है। Therefore the events are sorry the events are independent, ठीक है, ये हमने प्रूव किया। अब इसमें और क्वेश्चन हम देखते हैं। एक और एग्जांपल हम लेंगे। अब जैसे आपको क्वेश्चन में बोला probability of A one by two है, probability of B seven by twelve है, and probability of not A और नॉट बी ठीक है, नॉट ए और नॉट बी आपको वन बाय फोर दिया हुआ है। ये आपको दिया हुआ क्वेश्चन, आपको चेक करना है कि क्या ये events A and B are independent. ठीक है, events A and B are such that आपको probability of A one by two दी हुई है, probability of B seven by twelve दिया हुआ है, probability of not A and not B आपको वन बाय फोर दिया हुआ है। आपको चेक करना है कि क्या ये दो इवेंट्स इंडिपेंडेंट हैं या नहीं। अब देखिए, अ, रूल हमें वही लगाना है, अ, वो ये कि probability of A intersection B is equal to probability of A multiply probability of B. अगर ये कंडीशन ट्रू आती है तो हम बोलेंगे दे आर इंडिपेंडेंट, अगर ये कंडीशन फॉल्स आती है तो हम बोलेंगे दे आर नॉट इंडिपेंडेंट। अब यहाँ पे ए और बी तो दे दिया, लेकिन यहाँ पे नॉट ए और दे दिया। अच्छा, और का क्या मतलब होता है? यूनियन। ठीक है, ये आप ध्यान रखिएगा, और का मतलब होता है यूनियन। नॉट ए मतलब एक पे हम डैश लगा देते हैं या फिर बार लगा देते हैं, that's totally up to you. अच्छा, इसी तरह से नॉट बी का मतलब डैश लगा देते हैं। अच्छा, अब वन बाय फोर मुझे दिया हुआ है, इसका हम फॉर्मूला देखते हैं। तो देखिए, एक लॉ है जो आपने इलेवेंथ में पढ़ा होगा, वो है डी मॉर्गन्स, ठीक है, law, De Morgan's law. De Morgan's law कहता है कि probability of A dash union B dash, ठीक है, is equal to probability of A intersection B पूरे का डैश, यानी probability of not A union not B is probability of A intersection B का नॉट, है ना। A complement union B complement is probability of A intersection B whole complement. ये कहता है डी मॉर्गन्स लॉ, तो हम यहाँ पे डी मॉर्गन्स लॉ अप्लाई करेंगे और इसको वन minus P A intersection B not को, अब देखिए जब भी नॉट लग जाता है यानी कि डैश लग जाता है तो हम इसको वन माइनस लिखते हैं, तो ये नॉट का सिंबल हट जाएगा। तो मैं इसको लिख सकता हूँ one minus probability of A intersection B, simple, ये हो गया। तो यानी कि मुझे ये जो दिया हुआ है इससे मैं ए इंटरसेक्शन बी निकाल सकता हूं। अच्छा, क्योंकि अच्छा मैं ए इंटरसेक्शन बी क्यों निकाल रहा हूं, क्योंकि मुझे प्रूव करने के लिए कि ये इंडिपेंडेंट है या नहीं, ए की वैल्यू चाहिए, बी की वैल्यू चाहिए, ए इंटरसेक्शन बी की वैल्यू चाहिए। ए की वैल्यू है मेरे पास, बी की वैल्यू है मेरे पास, ए इंटरसेक्शन बी की वैल्यू नहीं है, है ना। यहाँ पे A dash union B dash या फिर A not union B not, ठीक है, इसकी वैल्यू है। तो मुझे ए इंटरसेक्शन बी की वैल्यू निकालने के लिए ये प्रोसीजर फॉलो करना पड़ेगा। अब A not union B not मुझे ऑलरेडी वन बाय फोर दिया हुआ है, तो मैं यहाँ पे वन बाय फोर वैल्यू पुट कर देता हूँ, ठीक है। इस वन को हम यहाँ शिफ्ट करते हैं तो ये बन जाएगा मेरे पास minus one plus one by four is equal to minus P A intersection B. अच्छा, फोर वन ज़ा four and minus four plus one, ये हो जाएगा minus three by four is equal to minus माइनस एंड माइनस कैंसिल कर लेते हैं, तो मुझे probability of A intersection B कितना मिल गया, थ्री बाय फोर मिल गया। ए इंटरसेक्शन बी मुझे कितना मिल गया, थ्री बाय फोर मिल गया। अब यहाँ पे मैं वैल्यू पुट करता हूँ, ठीक है, A probability of A into probability of B, यानी कि one by two multiplied by probability of B कितना है, सेवन बाय ट्वेल्व। इसको मल्टीप्लाई करके देखता हूं क्या ये ए इंटरसेक्शन बी यानी कि थ्री बाय फोर के इक्वल मिल रहा है। अगर नहीं मिल रहा है तो फिर नॉट इंडिपेंडेंट। तो सेवन वन ज़ा सेवन, ट्वेल्व टू ज़ा ट्वेंटी फोर। इसमें कुछ भी ऐसा कॉमन नहीं है कि मैं इसको कैंसिल कर सकूं, मतलब A not sorry probability of A into probability of B जो है मुझे सेवन बाई ट्वेंटी फोर मिल रहा है, जबकि ए इंटरसेक्शन बी मुझे थ्री बाई फोर मिल रहा है, है ना। देयरफॉर यहाँ पे हाँ ए इंटरसेक्शन बी की वैल्यू है three by four, A intersection B की वैल्यू हमने थ्री बाय फोर निकाली थी, probability of A multiplied by probability of B मैंने सेवन बाय ट्वेंटी फोर निकाला है, that means they are not equal. That means यहाँ पे हम लिखेंगे here A intersection B is not equal to A into B, therefore the events are not independent. ठीक है, ये फर्स्ट फॉर्मेट ऑफ क्वेश्चन था जो आपको मिल सकता है। इसको हम, अ, टाइप टू क्वेश्चन बोलेंगे। फर्स्ट टाइप ऑफ क्वेश्चन आपने देख लिया जहां पे हमें प्रूव करना था कि द इवेंट्स आर इंडिपेंडेंट या फिर चेक करना था कि वो इवेंट इंडिपेंडेंट है या नहीं। टाइप टू क्वेश्चन में आपको ऑलरेडी बोला है कि द इवेंट्स आर इंडिपेंडेंट। आपको यहाँ पे बोला है E and F are independent, find the value of probability of F. आपको probability of F event find करना है, ठीक है। जब probability ऑफ ई हमें 0.35 दिया हुआ है, probability of A union F जो है 0.6 दिया हुआ है। अब देखिए मुझे मालूम है कि if E and F are independent तो वो इस कंडीशन को यानी कि probability of E intersection F should be equal to satisfy करना चाहिए, है ना। Probability of E intersection F should be equal to probability of E multiplied by probability of F. अब यहाँ पे मुझे ई इंटरसेक्शन एफ तो दिया नहीं है ना, नहीं दिया कोई बात नहीं, हम ये जो ई यूनियन एफ दिया है इसी को एक्सपैंड करते हैं। तो देखिए probability of E union F, इसी से हम ई इंटरसेक्शन एफ निकाल सकते हैं, क्योंकि एक बार ई इंटरसेक्शन एफ आ गया तो हम यहाँ पे वो वैल्यू पुट करके निकाल सकते हैं, या फिर मैं आपको जैसे बता रहा हूं, जैसे ई यूनियन एफ को हम लिख सकते हैं probability of E probability of F minus probability of E intersection F, ठीक है। अब यहाँ पे ई यूनियन एफ मेरे पास 0.6 है, probability ऑफ ई मेरे पास 0.35 है, F मुझे नहीं मालूम, ई इंटरसेक्शन एफ दोनों चीजें नहीं मालूम, अब फंस गए। हम्म, कोई बात नहीं। देखिए यहाँ पे हम क्या करेंगे, इस probability ऑफ एफ को ऐसे ही रहने देते हैं क्योंकि एफ की वैल्यू मुझे मालूम नहीं है, वो मुझे निकालना है। लेकिन ई इंटरसेक्शन एफ भी मुझे नहीं मालूम है, लेकिन क्योंकि क्वेश्चन में क्या बोला है, the events are already independent, आपको इंडिपेंडेंट बोला है, इसका मतलब E intersection F must be equal to this, वो इस कंडीशन को सेटिस्फाई करेगा। इसका मतलब मैं इस ई इंटरसेक्शन एफ को probability of E multiplied by probability of F ऐसे लिख सकता हूं। इतना हो गया। अब हम क्या करते हैं, इसको सॉल्व कर लेते हैं। ठीक है, इस 0.35 को यहाँ पे ले आते हैं, ये हो जाएगा 0.6 माइनस 0.35, this must be equal to, यहाँ पे probability ऑफ एफ हम कॉमन ले लेते हैं। ठीक है, यहाँ पे ये चीज़ बच गई है ना, ये चीज़ तो यहाँ शिफ्ट आ, शिफ्ट हो गई, तो probability ऑफ एफ मैं यहाँ पे कॉमन लेता हूँ। एफ मैंने कॉमन ले लिया, यहाँ पे कुछ नहीं बचा, 1 लिखेंगे माइनस, यहाँ पे probability ऑफ एफ कॉमन ले लिया, probability ऑफ ई बच गया, राइट। अब probability ऑफ ई की वैल्यू मुझे मालूम है 0.35, तो मैं यहाँ पे probability ऑफ ई की जगह 1 माइनस 0.35 पुट कर देता हूँ, तो ये हो जाएगा 0.25 इज इक्वल टू 1 माइनस 0.35। अच्छा, इसको भी हम सॉल्व कर लेते हैं, तो हमारे पास 0.25 is equal to probability of F, ठीक है, 0.25 equals to probability of F multiplied by 1 minus 0.35, ठीक है, कितना हो जाएगा ये 0.65, 0.65। तो इसका मतलब हुआ मैं अगर इस probability ऑफ एफ को यहाँ पे छोड़ देता हूँ तो ये 0.65 इसके नीचे आ जाएगा, मतलब 0.25 डिवाइडेड बाय 0.65, ठीक है। अब इसको हम सॉल्व कर लेते हैं, probability of F is equal to 0.35, 0.65, point से पॉइंट कैंसिल, ठीक है, 5 7 ज़ 35, 5 3 ज़ 15, तो 7 बाय 13 ये हमें एफ की वैल्यू मिल गई।